ये बड़ी बड़ी गारियों में लोग वीडियो बनाते जो नजर आ रहे हैं ये क्या वीडियो बनाएंगे अगर ये पहाड स्वक्ष और सुन्दर नजर नहीं आएंगे ये एक बहुत परसिद ही कहावत थी कि यात्री भाई किसका खाया पिया और खिसका रोटी बनकर फिर और उसे व्यस्टेश की रूप में बरबाद कर दिया जाता है सरकार भी कंद मिला रही है और मेरे माननी है मुख्य मंत्री जी जो कि सामने हाथ जोड़े खड़े हैं उधर हाथ जोड़े खड़े हैं यह सेवादार सब अपनी मर्जी से आगे हैं इनको पकड़ पकड़ ला यह जो दो ट्रैक्टर आप मेरे बिल्कुल बैक सेट पर देख पा रहे हैं पीछे और यह ट्रैक्टर पर माता चिंतपुर्णी के सावन नवरात्रों के मेले के दुरान जितना प्लास्टिक या फिर वो कच्रा डिस्पोजिवल जो कच्रा था वो फैलाया गया वो कच्रा एक मजबूत कंद्वे पर यहां के स्वक्षता की जिम्मेवारी उठाए आज स्वक्षता अभ्यान चला रहे हैं मेरे साथ हैं क्लीन सीटी ग्रीन सीटी के अध्यक्ष और साथी साथ अगर आप देखें तो यहां पर सिरफ इन्होंने स्वक्षता के इस कारिकरम में भाग ही न प्रण देखिए इनके गलव्स देखिए इनके मास्क देखिए इन्होंने सिर्फ आपके स्वास्त का ख्याल नहीं रखा है बलकि इन्होंने अपने स्वास्त का भी ख्याल रखा है यह हाथों में फावड़ा यह आप कुदार देखिए और यह बड़े डंडे के साथ आप जाड़ू देखिए ये प्रोफेशनल नहीं है पर जो काम ये कर रहे हैं वो प्रोफेशनल से भी कम नहीं है प्रधान जी क्या कुछ जो कारिकरम है वो आज चिलाया जा रहा है समार्ग पर पहले तो पांड़े जी आपके चैनल के माध्यां से सारे भक्तों को जैमाता की यह सावन के मेले के बंडारे लगे थे यहां पर माता चिंतपुर्नी के उनकी समापती हो गई भक्तों ने बहुत अपने मन से लंगर लगाए लाखों रुपया खर्च किया लंगरों पे और उसके बाल लाखों की गिंती में यहां पर शरदालू भी आए जो यहां पर लंगर पर फेंक के लिए लेकिन वाकिया जो लंगर लगाने बाले थे लो बहुत से क्या लिए और लंगरों के बैक सैड्वे खाईओं तो वो भी एक बड़ी परिशानी का कारण है तो इसके इसको देखते हुए पिछले मलब 6-7 साल से हमारा जे मिशन रहता है कि इस रोड की सफाई की जाए तो हमारी क्लीन सिटी ग्रीन सिटी जो संस्ता है वो 2-18 से ये कार्या कर रही है इसके साथ ही हमारे यहां पे दूसरी संस्ता जो हमारी है स्वच्छता दा लंगर सेवा सुसैटी वह भी पिछले तीन साल से ये सेवा कर रही है और हम दोनों आपस में कंदे से कंदा मिला कर इस मेले के बाद भी और मेले के दुरान भी इस सेवा पर लगे रहते हैं कि सरकार भी आपके कंदे से कंदा मिला रही ह आपको है ने तो साल कमारा इरिया नहीं यह पिछले दो साल नागर wagem ने पहुत्थ lasanda K obese बाहुत कारे दिरान उन्होंने नगारी के अपने-सेवाई लगाए और काफी अच्छी विवस्ता थी लेकिन इस बार जो जिस समय मिले चल रहे थे उसमें हमने किसी भी नगर निगम के मलब करमचारी को इस साइड पर नहीं देखा लेकिन कल कुछ करमचारी यहां पर आये थे और उन्होंने काफी अच्छा प्रयास किया चौहाल से ले के बादर तक हम पूरी सफाइय करें सेवादार सब अपनी मर्जी से आगे है इनको पकड़ पकड़ कर लाया गया सब अपनी लंगर लगाने वाले कमेटियां उनको यह बात बड़ाँ से सुन लेना चाहिए परदान जी कैसे देखते हैं सवक्षता अभ्यान सर सवक्षता म बोड़ रहा हूं मैंने देखा अभी जब हम पहले आये जहां आप गंद देखते इतना बड़ा बड़ा था कि कहने की हद नहीं थी और दो गाईयां कल मर पड़ी मर गई थी इसके कारण जो कच्रा उठाके कच्रा खाया हमने कच्रा आज उठाया सारा कच्रा उठाके उसको रॉक्त होत्यौन में देख सकते सारी भरी बड़ी है ममारी जो दो त्राली हम नीचे से है कल हमने कुछ सटाओ को हमने बुलाया भी था कि अपने लंगर को आप सभाई करके जाओ आप 10-20-20 लाग लगाते हो लंगरों में पर उसके बाद में सभाई करके नहीं जाते हैं वट कल हमारे कहने पर वो कल संस्ता आज आई है उन्होंने सुबह आके 7 बजए अपने लंगर की सभाई किया हम उनका भी धन्यवाद करते हैं जो लंगर कमेटिंग हैं बाद में भी आप शुकर गुजार है वट कई संस्ता एंसी भी है जो कहती हमारी जिम्मेवारी नि बनती यह नगरन्यों के जिम्मेवारी है हमारी जिम्मेवारी सन लंगर लगाने कि अ हम प्रशी किया है और बकी सलसा देखे हम कोई लें conservation मतंशे से पर हमें उनसे गुजारिश करते हैं जो भी लंगर लगाते हैं उनसे दिल दिल सेगुजारिश करते हैं 먹 कि लंगर पुन्य के भागी कैसे बने यह बहुत बड़ी बात प्रधान जी ने कहीं है और लगातार मैं चाहूंगा आप प्रधान जी क्या कुछ कहना चाहेंगे आप बड़े फॉम में नजर आ रहे हैं और सफाई करने कुर्ट प्यामे में चले आएं क्या कहना चाहें मैं मंदीव शर्मा जी के साथ जहां पर मेले में ड्यूटी मजिस्टेट भी रहा और 20 किलो मीटर का एरिया है तो तब चार तसील दारों को विए में होनी चाहिए और यह प्रकर्ति यह भी देवी है इसकी पूजा भी जरूरी है क्योंकि जदी हम प्रकर्ति का ध्यान नहीं रखेंगे आने वाले समय में पानी की बनस्पती की सभी समस्याय होंगी और प्लास्टिक और यह कच्रा है हमारा सबसे बड़ा दुश्मन कह लि उन लिफाफों का उन गुलास्टों का अजूज करते हैं इससे हमें बचना चाहिए धन्यवार पॉलिसीन से बचना चाहिए यह बड़ी बात करते हैं आप लोग अपने-पने काम पे डट जाए हम लोग थोड़ा वीडियो बना लेंगे और दूसरी बात जो है वो मैं आप अधो लोगत चला है कि वह जितना कच्रा था उसारा निकला कर रोट पर रही और रोट पर कच्रा आने के कारण sky हो रहा कि जो यहां के जानवर हैं जंगली जानवर दिखा दिजिए उन्होंने अपने हाथ जोड़े हुए हैं और बता रहे हैं कि घर-घर मुफ्त रासन की सुरवात हो गई है दूसरी तरह बता रहे हैं फसलों की सिचाई के लिए नहरी पानी कहां तक पहुंचा है और तीसरी तरफ आप यह देखिए कि जो जिम्मेवार अध नजर आ रहे हैं यह बरसाती नाला है बरसात के पानी के निकलने के लिए नाला है आप बताइए वहां से अगर आप सुरू करेंगे तो आप देखेंगे कि पॉलीथीन क्या है अपने लिफाफे क्या है डिस्पोजिवल क्या है हर एक चीज से यह पूरा जो रास्ता है यह भड़ा पड़ा नजर आ रहा है हर तरफ हर तरफ आप देखेंगे कि यह जो कच्रा है वह भड़ा पॉलिसीन भड़ा नजर आ रहा है तो दूसरी तरफ मैं आपको दिखा दूं कि दूसरी और से इसका जो अभ्यान है इसके अभ्यान की शुरूआत हो चुकी है बड़े- टब के माध्यम से इसे भरा जा रहा है और रास्ते को स्वक्ष और सुन्दर बनाने में जो है वह अभ्यान इस वक्त चला जा रहा है जो लगातार हम अभ्यान देख पा रहे हैं वह अभ्यान यहीं कहा रहा है वह अभ्यान वह शुरूआत वह शुरू हो चुकी है पहाड़ों को सुन्दर बनाने का पहाड़ों को स्वक्ष बनाने का कैमरमेन साहब ध्यान से गाड़ी देखते हुए इदर आएंगे और यह देखिए और यहां यहां अगर मैं बात करूं तो देखिए यह यह सिरफ कहते हैं ना भोजन उतने ही लो थाली में कि व्यर्थ नजाए नाली में और यहां देखिए वह खाने का कच्रा जो है जो बड़ी प्रसेस के बाद थाली तक पहुंचता है किसान फार्मर जो हैं पहले उसे खेतों में पैदा करते हैं अनाज को फिर अनाज आगे प्रसेस मे पहुंचती है और फिर उसे वेस्टेज की रूप में बरवाद कर दिया जाता है एक लंबा प्रसेस एक लंबी परकिरिया जो है उसको बरवाद करने का यह परतेक्ष द्रिश्च जो है वह आप इस वक्त देख पा रहे हैं वह सीन आप देख पा रहे हैं ग्राउंड जीरो जाई किसका खाया पिया और खिसका तो यहाँ पर भी यह बिलकुल लागू होता है जो लंगर लगाने वाली संस्थाएं हैं और जो लंगर खाने वाले सरधालू हैं जो भक्त हैं उनको यह देखना पड़ेगा कि वह लंगर खाने के बाद जूठा कितना छोड़ रहे हैं और वो जो डिस्पोजिवल जिसमें वो लंगर खा रहे हैं उसका निस्तारण वो कैसे कर पा रहे हैं यह बड़ी बड़ी गारियों में लोग वीडियो बनाते जो नजर आ हैं यह क्या वीडियो बनाएंगे अगर यह पहाड स्वक्ष और सुन्दर नजर नहीं आएंगे कैमरामन पवन कुमार के साथ मैं अभी रंगी पांडे जी वी सी अपडेट